अगला बचन गुर्देव कारदे ने बड़ पागी ते जन जगमा हैं, सदा सदा हर के गुन गाहें, बड़ पागी दा मतलब वड़ पागे, ओ पुर्श, ओ इनसान, जगत अंदर वड़े पागां वाले ने, यानि उना दा जीवन खुश हाल है, ओ खुश नसीव ने, कौन? सदा सदा हर के गुन गाहें, जो सदा प्रभु दे गुन गौंदेने, गुन गान दा मतलब गुना बारे सोच देने, गुना वाले उना दे बोलने, और गुना वाला उना दा व्योहार है, ओ लोग वड़े पागां वाले ने, ओ खुश किसमत ने, ओना दा एस संसार दे अं मिल रही है कि असी ह्मी रभ्य गुना दे आरने हो के खुश किस्मत हो सकते हैं खुश हाल हो सकते हैं असी परसांच रह सकते हैं क्योंकि मूर घड़ा है खुशी दा ओ है रभ्य गुना ताहुन साथे कुल दो चीजां आ गी आंगे modest कि खुश किस्मती और बदकिस्मती खुश किस्मती दा रास्ता है रभी गुनादे ता आरनी होना ते बदकिस्मती दा रास्ता है रभी गुनादा त्याग कर देना चोईस मनुख दी अपनी है चोन ए दी अपनी है कि एक गुनावाला रास्ता चुनेगा, जाके आउगनावाला चुनेगा ता गुरु जी सनू गुनावाला रास्ता चुनन्दी प्यर्ना दे रहने कि ओ इनसान वड़पागी ने, खुश हाल ने जो सदा, रबी गुनादा गाइन कर दे हम राम नाम जो करें वीचार राम दा मतलब रमया हुया नाम दा मतलब हुकम जो प्रभु दे हुकम दी विचार कार देने यनि अपने विचार मंदल दे अंदर प्रभु दे हुकम नो वसोंदे हन और राप दे हुकम बारे विचार कार देने हुकम दा मतलब जो सिश्णम है, कुदरत दे बनाय हुई रापदे, अटाल नेम ने, जेड़े उना बारे विचार कर देने, यानि उस हुकम दे दाइरे विच रह के विचार कर देने, से तनवंत गनी संसार, गनी दा मतलब गिने जान देने, तनवंत दा मतलब दौलत मंद, असल दे अंदर ओ लोक ही दौलत मंद ने, ओ ही तनवंत ने, ओ ही अमीर ने, जेड़े रभी खुकम दी विचार करतें, ओ दौलत मंद ने, ओ रज्ये पुज्ये ने, ओ तनी ने, ओ अमीर ने, ओ खुश हाल ने. हुँ देखो जिननी वी खुशहाली है चाहे वो तान कमाना है ता वो भी एक सिस्टम देवेच है राजनेती दी दुनिया है एक सिस्टम देवेची तुसी MLMP बन सकते न, election लड़के साइन्स दी दुनिया है तरम दी दुनिया है परिवारक जिंद्रगी है जा साथी परसनल लाइफ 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 है एदा मतलब मान करके तन करके और मुख करके बोले हर जेडे रापदे गुणा बारे बोल देने मुखी दा मतलब ओ ही स्रेष्ट ने ओ मुखी जानने उत्तम ने ओ मन तन मुख बोले हर मुखी ओ मुखी जानने स्रेष्ट ने ओ उत्तम ने जो मन करके तन करके और जबान करके एचीद समझने ये मन तन और जबान करके देखो एक ते हंदा है बंदा जबान देनाल तन बोल जानना है जिवे मैं जबान देनाल गुर्बानी दी गालबात कर रहा हूं पर मेरे मन दे अंदर ये विचारा नहीं है मन दे विच मेरे विच कुशूर है ता में प्रोबलम क्रियेट होईगी मैं सुखी और शानत नहीं रहे पालबात दूटी गल एह है कि मेरे जबान विच भी है और मेरे मन दे विच भी गलाने लिकिन तन दे नाल में ऐ हुझे कम करता नहीं मेरा भी हेव ऐसा नहीं है मैं हुझे कम करता नहीं मैं मन विच भी सोच दा हां कि मैं किर्थ करां जबान दे नालवी में कहिन ना भी किर्थ करनी चाहिए दिये पर मैं तन दे नाल किर्थ करने ही रहा था उधा कोई लाव नहीं होईगा न इस करके गुरु जी कहने ने ओ लोक स्रेश्ट ने, महान ने, मुखी ने जो मन, तन और बचना करके रब्बी गुनान दे तार में ने जिनना दे सोच हुए चुई रब्बी गुनने जिनना दे बोला विच रब्बी गुनने और जिनना दे बिहेव दे अंदर भी रब्बी गुनने, ओ जी डिस फ्रेश्ट इंसान ने सदा सदा जाननू ते सुखी ते दा मतलब अनू समझ लोग की ऐसे बंदे सदैवी तोर पे खोश ने सुख ने, सुखी ने ओ लोग सुखी ने ओ ही मुखी ने, मुखी दा मतलब महान ने ओ लोग स्रेश्ट ने ओ लोग ओ महान लोग जो मन, बचन और करम करके रभी गुनानते तार नीने गुरु जी कहने ने ए जान लो ए गल पक्की पल्ले बन लो कि ओ लोग सदा ही सुखी ने, सदै भी सुखी ने जित्थे भी उजानगे सुखी और शान्त रेनगे जिथे भी उजानगे सुखी और शान्त रेनगे जिथे भी उजानगे सुख और शान्ती वरतानगे अस एक साखी सोनगे ना गुर्नानक देवाली उजड जाओ तिवस जाओ ओ ठीक हुए गल्त हुए ओ ता कुई मैंने विचार कर रहा है जिथे भी जानगे सुख गल्त हुए जो सम्झानदा यतन किता गया है कि चंगे बंदे जिथे भी जानगे ओ थे उजड चंगयां पैदा करनगे ते बुरे बंदे जित्थे जानगे वो बुरे आईगा ते बीच बीच जानगे वो बुरे आईगा पैदा करनगे उननाने कोई ना कोई लब लेना होले होले उननने बुरे आईगा फैलादे निगाने तो जिड़े चंगे बंदे जानगे, वो चंगयाईगा पैदा करनगे, जित्थे भी जानगे उथे चंगयाईगा पैदा करनगे, इसलिए साधे ते डिपैंड करेगा कि असी की चांद है, असी चंगयाईगा पैदा करना चांद है, बुर्याईगा पैदा करना चांद है, अ अफिर मन, बचन और करम करके गुणा दे तार नहीं होना चाहिए ऐसे इंसान सदा ही सुखी रन देने एक को एक एक पच्छाने एक को एक दा मतलब केवल एक वाहि गुरुनो, एक राबनो पच्छाने दा मतलब जो पच्छान दा है जो इन्सान सरफ एक राबनू ही पचान दें, जिद जान पहचान एक देनाल है, इत उत की ओसोजी जाने, इत उत की दिया मतलब एथे उत दी, यानि सारे संसार दी, सारे जीवन दे सफर दी, पूरी जिंदगी दी, इत उत एथे उत धे हर थां, हर समय, उन्हों सूज आजन दी ह कि नो जेड़ा एक दी पछान कर दा है उन्हें छीज थोड़ी जी समजन वाली है देखो, एक के चार्च फिरे एक पस रहा होया है एक को ऐंकारदा मतल्ब ही हा है कि जेड़ा एक ही चार्च फिरे पस रहा हुआ है एक को अबीना कोई हूर है ही नहीं दूजा नहीं है इक कोई है जो दीस है सो तेरा रूप एक की सिस्टम है जी मैनू चंदरमा चो चाननी मिल रही है तो अनू मिल रही है सूरस तो मैनू जीवन मिल रहे है तो अनू मिल रहे है सारे नों मिल रहे हैं ना सोई चंद, चड़ें सी तारे, सोई दिनी अर्तप्त रहे, सात अर्पी सो पॉंचुला रहे, जूग जी खिल है, थाम कैसे. पहला सात अर्पी साथ जूग जी खिल है, बड़ा प्यानक समा आ गया, तो गुरु जी कहन दने पर काल जूग के में आ गया है, जेडे समय नों उसे सात जूग कहन दे सी, ओई सूरज है, ओई चंदर में, ओई तर्पी है, ओई हवा, ओई कौन पानी बैसंतर, ती जूग के म नहीं नहीं, एदा मतलब समेदे नाल ते कौशन नाया, सिरफ सोच बढ़ली है, जदो बंदा साच दे नालों कोट दे, ओदो गाडबढ़ हुदी है, जे बंदा ए समझलवे पी सिस्टम ते एक की है, एक सिस्टम दे अंदर एक बंदा चंग हो गया, एक बंदा माड़ा हो ब boiler, तै दा मतलब ताम ना उंदा कोशनी कीता, तरती ने थे किस लुम आड़ा नहीं बनाया, कि तरती ने खुराक मारी देदेती होगी, तरती थे झे छॉले बीजे मढ़रे, कनक बीजोगई, कनक बीजोगई, कनक बीजोगई, gross, कें बीजोगई, और वादेए, कसे इह अपी तर फ्राद सुख सुख दे मिलनगे गव्यान अग डूख देलगने अगे यह ना सिस्टम सारे आवास थे, जे कुई इस चीज दी पहचान कार लवे, तब फिर उचनियाईयां भीचेगा, पहली गाल, दूजी एक नू पछाने, होना सी गाल के रोज कहीं निया, पिर आप एक कै, कट, कट मैं हर दू बस है, जो दिस है, सो तेरा रूपे पंक्तियां स अनु सारे अनु रटिगा पिंगाने, इना दे मीनिंग दा भी पता है, ति यह सी एक दूजे नू पछान दे कि में है, पि एफलाँ जात दे, एफलाँ जात दे, इस तरही पछान दे ना, कि एदी जातो है, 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 साधी पशान के एह भी बनी है न तो जे असी एकने रूप में की पशाने है कि उस मुताबक सी विहार करिए तब फिर साधी जिन्दगी बदलेगी जिड़ा एक हुकम नो पशान लेंदा है इतकुत की उसोजी जाने ओहर थांते जीवन दे पूरे जीवन सफर दिया नो समझ आजन्दी है कि पूरी जंदगी दे विच पूरी दुनिया विच एकको ही सिस्थम लागू है चंग्याईगां बीजोगे चंग्याईयां उगनगियां बुर्याईगां बीजोगे बुर्याईयां उगनगियां बुर्याईयां बीजोगे बुर्याईयां उगनगियां खु पिर अपने पूर जीवन सफर दी असलियत नो समझ लेंदा है, कि हार इक दी जिन्दगी दे विच एसे तरह ही वाप परदा है, एक ही चार चुफिरे है, ओ फिर जीवन दी सही जुगत समझ लेंदा है नाम संग जिसका मन मन्या, नाम दा मतलब राबदा हुकम, जिदा राबदे हुकम दे नाल मन मन गया, मन गया दा मतलब राचमिच गया, जिन्ने उस नाम नू, हुकम नू अपना लेया ये बिल्कुल ठेक हुंदे को दो गल्लाने, असी आपस देविच विचार सांजी कर देया, पर विचार सांजी कर देया जरूरी नहीं कि इसे एक दूदे गल माननी लिए, नहीं ना बंदे, ऐसे सैमत नहीं हुंदे कई वार, सानु, किसे चीज़ दा लाब ता हो सकता है, एक दूदे तों जी चंगी गाल देनाल सैमत हो जाई है, मैं नो पोख लगी है, ते तुसे क्या पीविर जी पोख लगी ते प्रशादा त्यार ए प्रशादा चाकलो, ते जे मैं हुन तो अड़िनल सैमत हो जामा, प्रशादा नहीं चकना, मैं ते कार जाकर चकांगा, मैं चकना ही नहीं, तब फिर मेरी पोख नहीं मिटेगी, क्योंकि मैं तो अड़िनल सैमत हो जामा, तुसे हुन कहना चांदे हो, कि चलो पाई सब आप दिल्ली चल देया, आप इंडिया चल देया, कॉम के हुन देया, तिकट तो अ सैमत ना हुआं, तब फिर मैं इंडिया नहीं पहुंच सकता, फिर मैं इंडिया दी सैर नहीं कर सकता, तब इस से तरह जे हुकम नूँ उसी समझते लिए, हुकम नू सुन लवी ये, पर मनीगे ना सैमत ना हुए, त फिर ता प्रोब्लम आएगी न, इनु कैजने नाम जिसका मन मानेया, जिस दा हुकम देनाल मन मन गया, पतीज गया, जिसने हुकम देनाल सहमती प्रग्टाई, जिनने हुकम दे विच रहना शुरू कर दिता, जो हुकम देनाल सहमत हो गया, नानक तिनहे निरंजन जानेया, तिनहे दा मतलब उनाने, उसने, निरंजन दा मतलब अन्दन दा मतलो हुंदा है सुर्मा या निकालक, निरंदन दा मतलो निरलेप, ओना ने फिर उस निरलेप राबनु जान लिया, ओना नु समझ जागी पी वास्तव देवे चार चुफेरे राब ही वस्ता है, जिडे हुकम देनाल सैमत हुगे, उन्दे को एक थुम हो सकते जान रह जाए, तन नानक्तने निरंदन जानन लिया मनलो असी दो वीर हुआ, ते असी ऐचेज नो मनल वीये पी जो दिस है सो तेरा रूप पी जो दिस रह है उर तेरा ही रूप है, ते यसी दो वीर पहना, कोई भी, एक दूजे नो रबदा रूप मन के विहार करना शुर लेकिन एक दूजे नो ठीबिगा लाईए, एक दूजे दी बुर्याई करिये, तो खा दे विये, अंदरों हो और ते बारों होर हो के विचरिये, तब फिर तना गालनी ना बनेगी, इसलिए गुरू जी कैन ने जिदना दा नाम दे नाल, रब्मी गुना दे नाल, रब्मी दे देख दे, ये हर का रूप है, हर रूप नहीं आया, अगला बचनकारवे ने गुर्परसाद आपन आप सुझे, गुर्परसाद दा मतलब गुरू दी किर्पा राही, आपन आप दा मतलब आपना आपा, सुझे दा मतलब समझ आ जाए, गुर्परसाद दा मतलब और गुरू दे ज्ञान मुताबक जिंद की जीवे, ते एनु आपने आप दी सूज पैदा हुजाए, आपने आपनो इस समझ़ लबे, गुरू दे ज्ञान दे नाल बंदा आपने आपनो समझ लेंदा है, असल की मनुख ने आपने आपनो समझ जा नहीं, यह अपना विचार ये समझ नहीं कि मैं खड़ा कित्थे हुआ, शरीरत तौरते मेरे विच ताकत कि नहीं है ते मैं करना की चार्या हूँ, ताकत मेरे विच दस किलो वीट चुंक दी ती चुकंदा यतन कर रहा हैं, मैं चाली किद डू ता प्रोबलम आयेविए ला, शरीरत तौरते मैं कित्थे तरह आँनिजार्ष थायो मेरी और गयान मेरे विछ नहीं ते गल्ला में केडियां कर रहा हैं कि मैं इस चीज दिननार्णावनागा बहुत थायो में थायोम सबस्काहिच खणा जाए थायों सबस्क्राइब में ने शेss मेंडेसे चाहिए कि आत्मक तौर्टे मैं कि थे खड़ा, पहला नो इप हांड करनीच जए धीहार बंदे नो। प्राजनितिक, तार्मिक, आर्थिक, समाजिक तॉरते में कि थे खड़ा मेरा विहार कैसा है। परिवारक और विवहारक तॉरते में कि थे खड़ा मेरा विहार कैसा है दूज्यान देनाल। पहला थे बंदे नूं अठानुए निडेनुए परसेंट लोका नू ए यह नहीं पता, ए दे बारे नहीं पता, दूची प्रोब्लम बंदे दी ए है कि मैं बनना कैसा चन्दा हूँ, शरीरत तोरते, मानसिक तोरते, बाधिक तोरते, आत्मक तोरते, मैं कैसा होना चन्ना, मेर परिवारक और विवारक तोरते, मैं कैसी जिन्दगी जीनी चानना हूँ, मेरा गोल की है, राजनेतिक, तारमिक, आर्थिक, समाजिक तोरते मैं की चान्दा हां, हम बंदे नूं एह ही नहीं पता है, जे ए पता लग जाए, कि मैं एथे खड़ां और मैं एथे जाना चन्ना आप यह जाए होना चानना, ता फिर उनु ए नहीं पता लगता, पिर दे वास्ते, रिसॉर्स की ने, ओ रिसॉर्स कितों मिलनगे, किमें मिलनगे, और जो मैं अपना गोल बनाया है, ए हो जाए मैं किने समय विछ होना चानना हूँ, इनना चीज़ां बारे नहीं ना पता, आम वह बंदा गुरु दी बानी पढ़ दै, गुरु तो ग्यान लेंदा, फिर उनु अपने आप दी सूज पैदा हूं दिये, पहला हूनु, वह अपनी सेल्फ एनलसिस करता हूँ, गुर्परसाद आपनाप सूज है, फिर उनु अपने आप दी सूज पैदा हूं दी, कि मैं ऐ ठिक ना, ऐ मेरा गोल है, ऐ में में जिंदगी जी नहीं है, गुरु दे ज्ञान मुतार्दुक जिंदगी ऐस टाइप दी हूं दी है, जदों इस समझ पह जाए, ते फिर उदा रिजल्ट की निकल दा है, तिसकी जाननू त्रिसना बुझ है, जाननू दा मतलब समझ लो, ज जान लो, ए जान लो कि उस बंदे दी फिर तृष्णा मिठ जन्दी है, तृष्णा बुझ जन्दी है, उदे अंदर फिर तृष्णा दी, इर्खा द्वैश्ती, आगनी रह जन्दी, ओ परमशान्त हो जन्द है, ओ फिर खोहा खप्ती नहीं करेगा, ओ फिर विबचार नह कमाएगा, ऐसा बंदा रिश्वत, खोर, चोर, बजारी पितन देकरन वाला नहीं होएगा, ओ दे तृष्णा बुझ जैएगी, ता जे ये सी चन्देयां कि साड़ी वी विकारा में लो खलासी होए, तृष्णा दी आग तो बचिये, इर्खा द्वैश्त तो बचिये, सु आपनों कुई जानेंगा ना, ता उन्हों एस समझ आ जाएगी कि मैं सब कुछ कर सकदा, हाँ, जो पंक्ति में पहला आपनल कई बार सांजी कर चुका, ना ही देख, ना पाजिये, परम स्यानप एहे, ए पंक्ति ता सारे वीर पेना नोट कर ही लो, जिना कुलकाप्ना है न नोट कर लो, मैं दुबारा बोल देना, ना ही देख, ना पाजिये, परम स्यानप एहे, ए जिन्दगी दी सब तो वड़ी स्यानप है, ते एदा मेनिंग एहे है कि मानलो एह कम ओख है, ओखा जरूर है, पर एक कम होई नी सकता, एगल सोच के पजो ना, ओ कम हो सकता है, यान सब कुछ पॉसिबल है, तुसी सब कुछ कर सकते हो, एह चीज दी समझ आ जाएगी, कि मैं सब कुछ कर सकतना है, विल पावर पैदा होईगी, कि दूजे साच बोल सकते हैं, तो मैं भी साच बोल सकता, मैं प्रेम नाल रह सकता, मैं क्यों नी रह सकता, रह सकता है, क्योंकि गुर मेरे संग सदा है नाले, मेरे अंदर प्रबु है, सारा सिस्टम दे विच्चे सारा कुष एमे ही हो रहा है, मैं करसक नहां, फिर ओधी त्रिश्णा बुझ जाएगी. साद संग हर हर जस कहत, साद संग दा मतलब गुरू दी संगत, गुरू दी शर्ण, साद दा मतलब गुरू, संग दा मतलब शर्ण, जेडा गुरू दी शर्ण विच्चे है, गुरू दी द सिराते तुर्द है, जिसने गुरू अगे स्रेंदर कीता है अपना आपका, जिनने ग गुरू दी मातनु अपनालया है, अपनी मातनु उछाड के, जो गुरू दी शर्न वेच रेंदा हुया, हर हर जस कहत, राबदी सिफत उचारन करदा है, राबदे गुन उचारन करदा है, गुरू ग्यानु मताबक जिन्दगी दी रहा है, और हमेश्या पॉजिटिव सूच गुना दी गाल करदा है, कि साच मेरे अंदर के में प्रगट हो सकता है, साच नुक्य में फेलाया जा सकता है, साच बोलन दे की की लाब ने, धया दे की लाब ने, प्रेम दे की लाब ने, यानि जो गुरू दी शर्न वेच रहिंदा, गुरू दे दसे राहां ते चलदा, रबी गुना दी गाल करता है, देखो गल्ला केसी करनिया ही ने, गल्ला करन तो बिना सरना नहीं, जब आन राबन ने लित्ती है, किछ सिनी है, सुनी है, किछ कही है, जो तक दुनिगा में रहना है, कुछ सुनना में पहना है, कुछ कहना में पहना है, ते असी ऐसे बोल भी ब आसे म्यगिर्द के बमासे ने कि Benanda一 सॅद्वन पीर करें हैं और सारे divorced स्माज पास अन्दर मिए्विर भी रोध फैल जान ऐसी एमें दे बोल मिगर्सकरीं तिह थ security आपस विच प्यार मुहबद बनिया हुए होर वदे समाज दे विच मनुखान या दूरिया बनिया हुए जिडिया ने उकाट जान और दूरिया खतम हुजान ते असी इन दूरिया नो मिटा के एक दूजे दिनाल प्यार, मोहब्बत दिनाल रह सकी, असी बोल ऐसे भी बोल सकते हैं बोलाने असर जरूर करना है पहली गाल सानू बोलना मुल पहना है जबान बोलना दूजे उकल, बोलना दा असर भी होना है रियट्शन है यह होँ साड़े टे डिपैन्द करेगा कि असी बोलना की चन्य है। ओर आब्दा प्यारा है। अनों को रोग निलगदा। रोग दा मतलब कि उन्नु काम, क्रोध, लोग, मोह, कार, आस्सा, तृष्णा, चुगली, निंदा, चूट, फरेव ए रोग ने लागते, सारिंगा वढ़िंगा बिमारिंगा ने हों में दी बहुत बड़ी बिमारी है हों में दीरग रोग है ना तियो इन्फ्रियोर्टी कॉंपलेक्स दा शिकार हुंदा है ना सुप्रियोर्टी कॉंपलेक्स दा शिकार हुंदा है ना उनों निंदा दा रोग है ना उदे अंदर नेगिटिविटी है ना उदे अंदर नकारात्मकता है, ना दूज्यां दी बुरी आई सोच दे, उदे अंदर ऐसा रोग कोई भी नहीं है, ते याद रखना, जिस बंदे दी सोच पॉजिटिव है न, ओ 95% बिमारिगा तो बच्या रहन दे है, काट तो कट 95% बिमारिगा साधी नेगिटिव सोच कर के पैदा हुज़न दिया, 95%, क्योंकि जदो साथे अंदर कोई events, साथे अंदर thoughts पैदा हुज़न देने, साथे अंदर फिर emotions पैदा हुज़न देने, ते उस emotions नो एक तरंग पैदा हुज़न दी है, ओ तरंग साथे सिर्थ तो लेकर पैरां तक असर पा के खत्म हुज़न और साधरी शरीर दिए उठे अस्र पांदिये जो pleasant emotions ने वो साधे शरीर नू रिलेक्स कर देना साधे muscles नू रिलेक्स कर देना अनंद धायख हुणदेना और जड़े unpleasant emotions ने वो साधे शरीर दे अंदर खिचाव, मानसिक, तनाव पैदा कर देना ते जो मानसिक तनाव और खिचाव है, ओदे करके शरीर दे 95% बिमारिया शुरू हुजन दियाने, जिमें कबस बगेरा है, जहां निवरस्थीनिया है, डिप्रेशन है, जड़ा दिल्दा तड़का है, सा चड़ना है, जिमें कही के इनने मेरे ते गले दे वेचे गोला जा फ सिक तनाव करके ने, 95% रोग, इना तो ही बचया जा सकते है, तक गुरू जी कहन देने, जेडा रब्बी गुनान दा ता आरनी है, ओ राब्दा प्यारा, सारे रोगां तो रहत हुजन दा है, ओदे अंदर कोई विकारां दा रोग पैदा नहीं हुँगा, आन दिन के इरतन केवल बख्यान, उन्हों खक्खे दे पैर्थले, अद्दा यहा लगा हुए है, इदा उचारन ऐस टाइप दे नाल हुएगा, जिमें बबबा, खक्खे नल सिहारी, एडे नल कन्ना और नन्ना, जिमें उस लिखे नू बोलाग ना बख्यान, एमें इदा उचारन हुएगा कई वेरेनों बख्यान पढ़ दे ने बख्यान नहीं, इदा उचारन है बख्यान, अन्दिन कीरतन, कीरतन दा मतलव सिप्त सला, केवल दा मतलव सिरफ, अन्दिन दा मतलव हर रोज यानि हर समय, ति बख्यान दा मतलव उचारन करना, बोलना, जो इंसान हर वकत रबदी डिरी एक नदे द्रस्ट साबूरी कर दीए के सका करने सव अधिक क而已 मोई ने सकारात्मक वाल बोल बोल ने ढ़िए गुनाओ वार बोल वाल बोल ने एंद rhymes mix of you exist laky आप ड़े गुनाद नियोज गुम नहीं है गुरु जी कहने ने ग्रेस्ट में सोई निर्बान निर्बान दा मतलब वाशना तो रहे यानी निरलेप ग्रेस्ट दे अंदर रहन दया हुया वो बंदा निरलेप है वो बंदा निरलेप है वो जीवन मुकत है ग्रेस्ट दे विच रहन दया हुया उन्हों सार चड़न दी लोडने, पहाड़ा ते चड़न दी लोडने, गुफामा विच वडन दी लोडने, पोर्या विच वडन दी लोडने, समाधिंगा लान दी लोडने, ओन्नों माला फिरन दी लोडने, वरतन राते सरादां दी जरूरत ने, नंगे पैरी फिरन दी लोडने, मढि रिष्टमे वे पह सुछ नेरबान हो समय विच्ने है अफूत। डेखो किनी सध्फारन सिंपल सूखनीचाआ है शुतु देखो ठिष्णीचाएब। एवल गुना दीचाएब। प्रवार वीच्लेंदेदेदेदेदेदेे शमाझ फिच्रेहें। नानके अधाद के हो, सौरयां मेच विछरदयां, दोस्तां मेच विछरदयां, गुना दिगाल करने हैं, पॉजटिव सूचने है, पॉजटिव भोलने है, पॉजटिव करने हैं, ताहिसी मुकद हो जाओगे। इननु चे मुक्ति कहनने ने जो नर दुख में दुख नहीं मानने सुक्स नहें अर पैनें जाके कंचन माती मानने नह नंदेया नह उस्दत जाके लोग मुह अभिवाना हरक सोगते रह नियारो नहें मान अपमाना आसा मन सा सगलते आगय जागते रहने रासा काम क्रोड जे परसे नाहिंते कट ब्रह्म निवासा गुर किरपा जे नरको किनी त यह जुगत पच्छानी नानक लीन पयोगो विंदस्यों ज्यों पानी संग पानी ओते राबदे अंदर एंज मिल जन्द है जिमें नदिया नालया दर्यावां दा पानी समुंदर विच मेलके समुंदर दा रूप उजन्द है उन्दे को किना सौखा काम मैं ना पर इस प्रबु भी सिप्ट सला करदा है ओगरस्त दे विच लेंदा हुया ही निरलेप है ते जेडा सिप्ट सला दी गाल नी करदा किर्प नी करदा जिदी सोच पॉजिटिव नहीं है ओवेशा ग्रस्त मुचड़ जाए, सन्यासी हो जाए, बाबा हो जाए, ओदा ओई हाल रहना अगला बचन कारदे ने एक उपर जिस चन की आसा है जिदी आस सिर्फ एक थे है एक तो बिना हो जोड़ी आस नहीं है आस ता मतले थे विश्वास उमीद एक तो उमीद है उन्हों एक दे उत्ते पर उसा है उदा जो एक ती है एक राबदा हुकम, ओने परोसा है उन्हों ए परोसा है कि रभी हुकम तो बाहर कुछ हो नहीं सकता देखो गुरु नानक पातिशा जी महराज सानुए विश्वास दिवारेन ना हुकमें अंदर सब को बाहर हुकम ना कोई नानक हुकमें जी बुझ्ध है ताहूं मैं कहना कोई पूरी के पूरी कायनात हुकम दे अंदर है कोई भी हुकम तो बाहर नहीं है अतरती, चंदरमा, सूरज, ग्रह, नक्षत, रोगेरा सब सिस्टम दे विचने पॉन पानी बैसन तेरे सिस्टम दे विचने जिनने विजीव जंत मनुख मातर ने इस सिस्टम दे विचने कोई सिस्टम तो बाहर नहीं जा सकता उनसी कहना नहीं जी, करामाताते हुखनियाने, साड़ा बाब बाते करामाती है कईना इन्हें ऐसी कहानिया जोडगाने, ठिक पिंड ब्रास है, नी संग दे कूल करना लिष्टिक उते मैं आप एक कहाने सुनी है, मैं उस वाबेनों मिलेआ मिया जिदे बाद एक गाल कही जान सी صرف गाल कही जान दी सी, मैं नी कहा रहा है कि उसाठन जोड़ा जान पिक लोग मुझा कघर दी की ते फैलाया ऐसी किसे ने कि एक दिन असी आये सांजी एथे तरह मस्थान वेच ते बाबाजी नो वेख्या ते बावाँ वक्रियां परिगा लत्ता वक्रियां ते सेर वक्रा पया तो बंदे ने रोला पारता वी बाबे ने खुवाड के सूठ गया है जदो पेंडाले कठी हो तो बाबा चंगा पड़ा यानि ओधी करामाद दसीय पी अपनिया बावाँ लत्ता वक्रियां वक्रियां खलार के कठीयां कर लेंदा सी हुन ईहोजी आस जान ईहोजी गल कोई मूरुख बंदा ही कार सकता है स्याना ते नहीं क्योंकि रापधे सिस्टम वेचे में हो ओने सकता सिस्टम तो बाहर नहीं ना हो सकता, कोई आजी करामात नहीं कार सकता ते जे साथे मंदे विचे विश्वास आ जाए हुना सी कहने है ना कि बाबे नहीं जी बाबे ते फ़लाँ बाबे ओधी किरपा दे नालते टे विश्वास निवस्थाइबल सुस्ची रिए वार्दिता सी विश्वास आश्पी बाबे नहीं जी युटिता साथेवल लकुर्ष के जाए व वीश्प थि। नो नौल बच्चा है एराद ने जी में ते गुism chcia को है कोई बाबा़त हो निए सकता डन है पुर नानक दे तो वड़ा बाबा कोई हो नहीं सकता ते जे फिर सी कभी है पी कि पैन नानकी ने बाबे नानक नो ना क्या हुएगा जा बाबे नानक ने फिर पैन नानकी नो वर्दान के ओना दिता ते फिर सी चाट कहा द वागे नहीं हैंगे यो तो हुकम देवेच हुकम देवेच तो न जरूरी है। जलीडों लिए लिए रूहूर ज़रूरुपन्म देवेच नहीं दूर्दाूल facilitiesा भी अपराथी है। असी पावन बानी दे विच पड़े है ना, जे को खाएक आखन पाए, उह जाने जितिया मूँ खाए, खाएक दा मतलब मूरुख, कि जे कोई मूरुख बे समझ बंदा एक है कि मैं हुकम तो बाहर कुछ कर सकता है, ता फिर उन्नों पता है पिजनिया को दे मूँ ते पैनिग पर्स कान पता है के हुकम तो बाहर कूछ निहीं पनलगर जो कोछ होना है हुकम से विच यह जो मैं चाreally दा है, तिसकी कटी है जंकी फासा, फिर उदी जमादी फाही कटी जानदी, ते जामकेडे ने, जिनने मिया नेगिटिविटी है, जिनने मिया काम, क्रोध, लोब आधिक, विकार ने, पाप ने, ए जाम ने, जिनना ने बंदे दी सुर्त नो, कैच कीता हुया, फड़या हुया है, लपेता हुया है, जामी ते है ने, जो सी एक, दुद्धे दिनाल जाम होगी ना, जामने ऐस एर्खा दी, जामने बंदे नो आत्मक मौते मार दितता है, बंदे नो बंदे दा वेरी बना दितता है, क्रोध, जामी ते है ना, कि किवे क्रोध दिनाल असी लाल पीड़े हो, कि पहिने एक, तो जिननो अपनी शकल विंगर जान दिये ते पहड जामी ते है, selfishness, किने selfish लोगने जिनना ने कितने लोग का दा भेडा घरक कीता है, किनना नो उजार के ते आपने कारनो उसाया है, ओ जामी ते है ने विकार, गुरु भी कहना है, जिस दे जेडा बंदे दी, आस, विश्वास, एक रभ्य भुकम दे उत्ते, रभ्य गुना पार ब्रहम की जिसमन पूख जिदे मन दे अंदर रापदे मिलन दी तांग है, पूख है, तांग है, कि मैं सारे अंदे विच रापनू विखां, जिदे मन विच तांग है कि मैं रापदे हुकम विच तुरां, जिदे मन दे अंदर तांग है कि मैं रभी गुणा दा तार नह हुआ, ति राबदे अंदर ही मैं समाजा हुआ, पार बरहम की जिसमन पोख, नानक, किसे ना लागें दोख, तानगुरु अर्जंद पात्षाजी कहने ने उन्नों फिर कुई दोख नहीं लगदा, उन्नों कुई पीड़ा नहीं लगदी, उन्नों कुई दोख परभावत नह उदे अंदर दूशना नहीं पैदा हुआ, कि मैं, हुन मंदे अंदर पूख है, साच बोलन दी, मंदे अंदर प्रीत, तांग, साच बोलन दी, ति जिदे मंदे अंदर तांग ही साच बोलन दी, कि बंदा उच उठ बोलेगा, जिदे मंदे अंदर तांग है, कि मैं प्यार, मुहबबत दे नाल रहने, परिवार नल, समाज नल, ते की उधे अंदर इर्खा पैदा हुएगी, नहीं हुएगी, ते जिदे अंदर ये विकार पैदा नहीं होनगे, उन्हों दुख भी नहीं लगनगे, दुख ते ना विकारा करके ना, दुखी ते सी आप हो रहे हैं, में कहावत है ना, कि चिंता ऊना नो लग दी है, जिनना कुल चंता करनदा समा हुंधे, जिनना कुल चंता करनदा टाइम ही नहीं चंता स्तांधई की नहीं, उन मेरे वारगा वेला बंदा चंती ही करेगा अश्वेख तो जा जान की शाम तक, दुख़किए और कि शाम वोवर टाइम होना जो करका अंडार ही वोड चाहिए रात और सब्सक्राइग पार्चा होना रहता होना जन्तों पहला होन चैन्ता करन्दा तरव दोश ने विकार ने, उन्हानों दुख लगदे ने पर जिनना दी मन दे अंदर तांग प्रबल इच्छा, वेदना, खिच, कि मैं सिर्फ रब्मी गुणा तु भिना हूर मैंनो कुछ नि चाहिदा, मैं राब दे अंदर विलके राब वर्गा हूना है, जिनना दे अंदर ये तांग पैदा हू जंदी है, उनना दी जंदिगी द फिर दुख पैदा नि हूंदे, उनना दे जीवन दे अंदर विकार पैदा नि हूंदे, उदुखां तो बाच्छ जंदे जिसको हर प्रम मन चित आवे है, मन दे ननने नल सिहारी और चित दे तत्ते नल सिहारी ये दा मतलो मन विच चित विच जिस मनुखनों हरी मन विच और चित विच सदा याद रहन दे है, मन और चित नो थोड़ा जया, समझ लेना, जे तुसे नोट करना चाओ, जिन आकुल कापियाने, उनोट भी कर सकते हो, वैस्ते नोट पहलों किता है, लेकिन दुबारा करना चाओ, कर सकते हो, मन किनू कहन देने, मन दिमाग दी उस एक्टिविटी दा नाम है, जित्थों साधे अंदर विचार पैदा हों देने, कि मैं कुछ करना है जा नहीं करना, जो विचार ओंदेने, चंगे मारे जेडे भी, दिमाग दी उस एक्टिविटी नो असी मन कहन देया, जित्थों विचार पैदा ह तिर दूजआ है चित दिमाघ दी ओएक्टिविटी विच जिड़ी हरनु चेटे सीचित का आजिद थीद के German तो दिमाग दी ओए एक्टिविटी जो एक दूजे नालो वखेवा दरशान्दी है उनों इगो के आजन्द है हो मैं या मैं ता मान दा मतलब जेडे साधे विचार पैदा हो रहे ने चेत दा मतलब जो चीज जानू चेते रख दा है यानि जिनना दे मन विच भी रापदे गुण ने पी पैदा भी सिर्फ विचार गुणा दी हो रहे ने दूजा को फुरना फोरी नी रहा और जिनना दे चेते विच भी रापदे गुण ने फुरने जिडे फुरे मन विच ओवी गुणा बाले तो जो चेते विच ने, वो भी केवल गुण चेते ने, कोई ओगण चेते ने, जिसको हर प्रमन्चित आवे, सो संत सुहेला नहीं डुलावे, ये थे संत दा मतलब है शांत, सुहेला दा मतलब सुखी, ओ बंदा शांत हो जन्द है, ओ दे अंदर फिर विकारां दी आगनी रह ये नहीं क्यों संत बन जन्द है, चोड़ा पाके कारचाड जन्द है ना, ये नहीं क्यों बाबा बनके किसे गुफा विज जावर दे, ये में नहीं, संत दा मेनिंगे थे हैं शांत, सुहेला दा मतलब सुखी, नहीं डुलावे दा मतलब फिर ओ डोल दा नहीं, काबर दा नहीं, ऐसा बंदा फिर शान्त हो जन्द है, तोर ये अंदर शान्ती वर्त दिये, ऐसा बंदा फिर मनतन करके सुखी हो जन्द है, ते ऐसा बंदा फिर डोल दा नहीं, काबर दा नहीं, उनु पता है कि जो कुछ होना है रभी रजादे विछ होना है, फिर उ मारे मुटे लाल तो लेके तो शिर्पीड, पर उनुद ये सिर्पीड होए तो बापेवल नहीं पाजदा, पानी पूनी पीक टेल लेगा अधर उदर, नहीं तो पानटेस दी परासीता मोल दी गोली लिया कि खा लेगा, कैन तो पाव कि यो डोल के साच दा प्याग नहीं करेगा, आधर श्ट दूर नहीं जाएगा, जिस प्रभ अपना किर्पा करे जिदे ते रभ अपनी किर्पा करदवे, जिन्नों अपना बना लवे, यानि जो रभ दी किर्पा दा पातर बर जाए, हुन देखू, रभ सारे आंते ही किर्पा करदा है, जि मैं कहां कि रभ ने मेरे ते किर्पा कीती है, तो आडे ते नहीं कीती, जा मैं एह सोचा कि रभ ने तो आडे ते किर्पा कर देती, मेरे ते नहीं कीती, ता एह मेरी बे एक को जा है, एक की ही चार्च फेरे होदा हुकम है, तरती या चंद्रमा सूरज सारे एक हुकम देविचने, सब वस्त एक को ही नियमने, अमीर जे बार ने कनो वी तो उपलगेगी, गरीब निकलेगा, उन वी तो उपलगेगी, एक अलवखरी है, एक अमीर जीड़ा है, गरम पनीक बड़ाएगा हुदा हुदा रही जाने कि गरीब हिलया है ना, गरमी विच बार त्यारी दप्पा करना, काम करना, वो आदी है, उन्हे उस चीजनों मानया है, ते जिड़ा हार टैम एसी दे विच बैथा है, उन्हों दे एसी तो बार रहना पहा है ते प्रोबलम क्र लेकिन गर्मी सार्यामने बराबर है, सर्दी सारयाली बराबर है, रापदे हम बढ荒ते हैं, और प्त yig किर्पा करे दा मतलव जिडहा रापदी किर्पा दा पातर बन गया, जो रभी रजा देवे स्टुर्न शुरू कर दमें किर्पा दा पातर बन जाएं, सो सेवक कहो किस्ते डर है असल देवेच ओही राबदा सेवक है कहो किस्ते डर है गुरु दिके देन दसो फिर हो रुकिरे तो डर सकते है उनु काटा डर है उनु डर नहीं है उनसी डर नहीं आप उतांतो प्रेतांतो जमातो लिकिन जीटा रबदा प्यार है उनुद़र है ने उनुद आर खाद आ जो लो कोत वत प्रेत है नहीं असी डेर ने हैं मरं तो बाद नरकां जो कोत पीएनक़। पी तरमराज ते मरंतोबाद लेखा मंगेखा ते रापदा प्यारा मरंतोबाद वाले तरमराज दा ते नो डारी ने हो ते साफ लफजां वेच कहन दा है तरमराज अब कहा करेगो जो फाते हो सगरो लेखा पितरमराज मेरी लात्फवान लेगा, की कार लेगा तरमराज? ओ एस तरमराज नो समझदा है जो सिस्टम है जो आठा वोनो अहां मैं कुछ रिक्वाइरमेंट कुरी नहीं कीती ताह असव लो मैं दूजी बरी हो जागा, बाबाबादा सेवा क्योंकि तो डरेगा, इसे बाबे तो नो डर लगेगा कि बाबा मैंनू उसराप ना देदुए, लोक डर देने, ना ना ना, संता निंदया नी करने, देखो निंदया करने उनी चाहिए दी किसे दी पर साच बो मैं दो अरापद नाल को शंदा हुए हैं जो वार्दे नाल को शंदा हुए, बाबाबायान आपकी लो डोडे बुरिया अंद्झी आपकी लोड एक यहन मिंदया, ना एक्कम्रे दी सेवा हैं, वार्दे देन थी रादेन, वार्देन, पि मेरा बेला मैं, देरा देनने 10.000 कवरें दिये थे इमारत खड़ी हो जाए, खड़ी हो जाए क्योंकि वार देझता न हुँ आू साtle दो आड देदधा करा झे तो अड़ा मकान भाण भाद बन जाए, जैसील जा कहने है् 1100 चला जाए थो, मैं ते हुने एक वारदे आँचे थे पहुंदा ना टेर ला लाना, मैं तेले 1100 लखी करना, वो फिर एमे थुड़ा करन दे, वकनु ए चीजना समझ आ जानियाने, फिर उननों डार नहीं हुंदा, वो डार दे हुए कुई काम नहीं कर दे, वो साचनों प्रेम दे नाल बोल देने, रभी रजानों प्यार दे नाल फॉलो कर देने, वो सहयोग किसी दा डार करके नहीं प्यार नाल कर देने, क्योंकि सार्य आने विच वराबनों वीख देने, वो सेवक वो किस ते डर है, जैसा सा तैसा दृष्टाया अपने कार्ज में है आप सम्माया उन जैसा सा तैसा दृष्टाया क्योंकि उसमें प्रभू ओहुजा दिस्पेंदाय जेहुजा असल विच है जेड़ा राब दा सेवक है न ओदी गाल चल रही है सो सेवक को किस ते डर है यो सेवक भी गल चल रही है जैसा सा कि जै हो जया रब है तैसा द्रिश्टाया वैसा ही उन नजरी पह जन्द है उन वसलियत दा पता लाग जन्द है पिर रब एमें दय ते एमें दय है उन सानू राबदे परंपुलेखे पाये ने उते सोरग विच बेठा है साच्खांड विच बेठा है किते जन्नत विच बेठा है किते होर बेठा है लेकिन जड़ा राबदा सेवक है जने सिस्टम नो समझा उनों ते जमेंदा राबदा है उमेंदा दिस रहा है ओ ते साफ कह आवित सानू ही समझा रहेने लोगा परमना पूलो पाई, खालक, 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 मैं खालक पूर रहो सरब ठाई हुनांत को परम है ही नहीं हुनांत दिस रहे, दोई-दोई लोचन पेखा हूं, हर बिन और ना देखा हूं। उनन ते साफ दिस ठैपया, ते जिडे असी परमपलेखे बाले आँ से कहीं ना उट दसम द्वार वच दिस इगा, उट पाड़ा ते जा के दिस इगा, परमपलेखे ने जैसा सा तैसा दिश्टाया, अपने कारज में आप समाया, कारज दा मतलब जगत, जो दी अपनी रचना है कारज दा मतलब जगत संसार रचना आप समाया दा मतलब आप ही ऐस रचना दे अंदर समाया हुया है प्रभु दे सेवक नुए समझ पैजन दिये जै हुजा है उह हुजा दिस पैंद है उनुए समझ पैजन दिये अपने कारज में हैं अपने ऐस रचे हुए कारज संसार द अंदर आप समाया ता मतलब आप भी व्यापक है तो बार नहीं है देखो सारी बाणी सान लड़ी बार इस समझा रही है ना जल्थल महील पूर या रवया विच्छुना तोही मोही मोही तोही अंतर कैसा कट कट मैं हरजू वसे सभय काट राम बोल ले रामा बोल ले राम बोल ले देखो किने सपष्ट लफजा में समझा है ता राबदा प्यारा तै जड़ा बंदा है ना उनों अपने ऐस कारज दे अंदर आप समाया हुए नजरी पहन दा है कुदरत करके वस्या सोए वकत विचारे सो बंदा हुए कुदरत है केमत नहीं पाए जा केमत पाए ता कहीं न जड़ाए अपनी रचना दे अंदर और रचनहार समाया हुए है अकाल पुरुख सी मूल मंतर विच पाड़ाया पुरुख दा मतलव समाया हुए रब दे प्यारे नू इस समझ पैजन्दी है सोधत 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 सिज्या सोधत सोधत दा मतलव निरना कर देया कर देया विचार कर देया कर देया खोड कर देया कर देया सिज्या दा मतलव कामयाब हो गया सफल हो गया कामयाब भी हो जन्दी कि अगअ वकैनी सफंदने, लेशन नित विचार कर देया, उस सेवक नो शफलता मिल जंदी है, इना चीज़ा में तुछ सफल हुजन दे, क्योंकि जेडी चीज बारे कूसी रोजविचार करोगे, इस चीज नो रोजविचार मन्दल विछ वसाओगे वा सफल हूजाओगे कि बें असी सफल हुजय नहीं देख़ू, मैं काल परसों में गाल कीती सी, जिनने में इसी पहन पराहां देख़ू, साथ शाथ साल दी होगी, ति मैं मेरी ख्याल देविच पढाई हई चड़ी सी, तो दस तक दे पहाड़े आज भी याद ने, क्यों याद ने, हाला कि कदे यूज ने कीते, पहाड़े पढ़े नी, पर याद ने, क्यों याद ने, क्यों याद ने, क्यों क्यों याद ने, क्यों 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 क्यो लिए निट जिनने मिया डोक्टर ने, इंजिनियर ने, वे ग्यानिक ने किननी बुरियना ने रिपीट कीता है उन्हा चीजान नू पड़ेया है, तहां काम्याब होई ने, तै काम्याब दा कारण है, जिमे जिमे तुसी अपने विचार मंदल विच गुना नू वसाओगे, प्रेक्टिस करोगे तर तुसी कामिाब हो जाओगे, गुणी हो जाओगे, गुणी समावनया, गुण गानवाला, गुण कहनवाला, गुणी रापदे वेची ही समाजन थाए काम करो एफ फार्मुला है किसी वी चीज दे माश्त्र हून ली 10,000 खंते मान वो तुसी एक चंगा गायक बनना चांदे हो माश्त्र हांसल करना चांदे हो ता 10,000 कंटे मेहनत करो जे करीब करीब साथ पांज पाउने शे कंटे रोज बन्दा मेहनत करे ते पांज साल लां वेच दास कंटे बन जांदे 10,000 कंटे बन जांदे ते पांज साल दे अंदर कोई बन्दा जड़ा है चंगा गायक बन जांदे कोई भी काम करो 5-6 कंटे डेली दी प्रेक्टिस, तब बंदा मास्टर हो जएगा 5-7 साल वे, जय जादा करेगा ते जल्दी हो जएगा, अज कोई की इरतनियावीर है, कोई गायक है, जा कोई तबला बादक है, तब उनने 5-6 साल मेनत कीती है 5-5-7 कंटे रोड, ताव मास्ट रुषीज दा, हुन डॉक्टर ने, अपने क्लास वे चिरीना पे अनजी ने, तब इनना ने मतलब कोर्स कीता है भी 25 साल पड़े ताई डॉक्टर बड़े, तो कि प्रेक्टिस किती ही ना, ते जे असी गुनादी प्रेक्टिस करिये ना, रोड, और भी गुनादी प्रेक् सफल हो जाएगा ना, बंदा, सोधत, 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 सिज्या, गुर प्रसाथ, गुज्य, गुरु दे किरपानल उन्नु सारी असलियत दी समझ आजन दी विचार कारदेयां कारदेयां, बंदा सी जयादा मतलब काम्याब हो जन्द है, और गुरु दे ग्यान रही उन्नु असलियत दी समझ आजन दी तत ता मतलब असलियत, देखो साठी एक समस्यादा सोलोशन हो ग पर गुरू जी के नहीं हुआ जा सकता है, देखो किना सुखा सोधत सोधत सीजेया, कि विचार कारदेया कारदेया बंदा काम्याब हो जन्दे, गुर प्रसाद तात्सव गुझेया, गुरू दे ग्यान मुताबक जिंदगी जीमिया, ओ जिंदगी दी असलियत नु जान लें और एक महान इंसान होजन्द है, ये संभावना सदे सार्या विच है, इसलिए सानु ट्राई करने चाहिए अगला बचन कार रहे ने, जब देखों तब सब किछ मूल, जब देखों, जब दा मतलब जदों वी, इनू देखों नी पढ़ना, इनू पढ़ना है, देखों, इसलिए सार्ड परसंदी गाल हुं दी, फिर देखों पढ़ना से, फर्ष्ट परसंदी गाले, देखों मैं देखदा हां, जब देखों देखों अर्थ होजगा तुसी वेखों, जब देखों तब सब किछ मूल, मूल दा मतलब प्रबू रूप दिस्ती हुई हस्ती, कि भी मैं वेखना हाँ ताद मैं हर वस्तु दी जड़ वाही गुरुम्हेख रा हूँ। जदों ही मैं वेखना ताह नू आपना एननु ए नगरी पेंदा है पि एदा मूल वाही गुरु एदा मूल वाही गुरु है। इदि जाड वहे गुरु है कि में है हुन तुसी ऐस रचना दे पिछे चले जाओ जदो रचना निसी तुसी समुंदर ते बुलबुले वे खो हजारां बुलबुले ते की करो गे पि बुलबुले रेत देने जब बुलबुले पथर देने नहीं ना बुलबुले का दे ने जी बोलके दसो अनम्यूट दे ने बुलबुले का दे ने पानी दे हर बुलबुला पानी दा है हर लहर पानी दी है ऐसे तरह जदो मैं वेखदांते हर जीवदा मूल रब है मन तु जोत सरूप है जब देखों तब सब किछ मूल नानक सो सूखम सोई अस्थूल सूखम दा मतलब सूख्षम बारेक अस्थूल दा मतलब दृष्टमान मुद सो सुखम सोई अस्थूल कि दिस्ता संसार भी ओ आप ही है और व्यापक जोत भी ओ आप ही है आप ही आप तो फैल्या होया है ओही सुखम तो अस्थूल हो गया है तूं सुखम हुआ तूँ पेड, शाक तरी फूली, तूँ सूखम हुआ अस्थूली, एक निका जा बीज, ओही जड़ा बनया है, ओही तना बनया है, ओही टैनिगा बनया है, ओही पत्ते बनया है, ओही फुल बनया है, ते अखीर विच ओफिर बीज दा बीज है यानि एक निकाजा बीज ही वरक्ष बन गया है, टैने बन गया है, पत्तिगा बन गया है, उस उखम ही अस्तूल हुया है, पाव की चार चुफेरे उप्रभू आप ही फैलया हुया है, ऐस अंसार मानो एक वरक्ष है, रब एक वरक्ष है, ते ऐस अंसार दे जिन्ने में जीव जंद खांट मंडल ब्रहमांड ने ए सब ओधियां ही तैनियां ओधे ही पत्ते ओधे ही फल और ओधा ही फुल ने जदो मैं देखदा हां ता जिदर देखदा हां ओधर ओर रब ही रब नजरी पहिंदा है गुरु पातिशा जी रहमत करन अस्य गुरु जी दी पावन पुवित्तर बाने नो पढ़िये सुनिये विचारिये और गुरुबाने मुताबक जिंदगी जी के अपने जीवन नो सफल और सुचज्या करिये